इस्टोनेस से बहुत सारे प्रश्ण हमने पहले भी कर लिया है और आपको एक सिरीज में पूरा इस्टोनेस का जितने ही फैक्ट हो सकते हैं पूछे आ सकते हैं वो दे दिया है फिर भी मैं शामिल कर रहा हूं इन प्रश्णों को कि पूछे जाते हैं तो आप लोगों का गलत भारतमेनेनेनोपाशाणकाल में जिसका प्रारम साथ यार इसबूर से जबकि विश्वत सतर अस्थर से ञायो थो न अधिजार इसबूर और उनसे बने हतियारों का प्रयोग करते थे वही नहीं इसी काल में रथाद नौ पाशान काल में ही क्रिशी और पहिये का भी अविश्कार होता है आग का अविश्कार दोस्तों पुरा पाशान काल में होता है लेकिन सरवाधी को प्योग इसी काल में रथाद नौ पाशान का निम्लकित बहुत गरंतों में इसे किसमे संग जीवन के नियम प्राप्त होते हैं विच आप दे फालोइंग बुद्धिष्ट टेक्स कंटेंस दे रूल्स आफ एस्सोसियेशन लाइफ तो आप जानते हैं तीन पिटक हैं कौन-कौन से विने पिटक, सुत्थ पिटक और अभिधम पिटक विने पिटक उन तीन बहुत गरंतों में से एक है जो त्रिपिटक कहलाते हैं अर्थाद अभिधम, सुत्थ और विने में से एक विने पिटक है विने पिटक भिक्षू और भिक्षडियों के संग और धैनिक जीवन जो समंदी नियम है जो संग के नियम है और उनके जो आचार विचार है वो सब इसमें समाईत हैं वहीं बौत धर्म के उबदेश की बात की जाया तो अभिधम पिटक में बौत धर्म के उबदेशों का वर्डन है और अन्तिम जो सुत पिटक है दार्षनिक सुत धानत है उनका वर्डन मिलता है तो याद रिखेगा तीनों पिटक और उनके विशय को विनै पिटक में जो संग जीवन है उसके बारे वरडन प्राप्त होता है ठीक और अभिधम पिटक में बहुत धर्म के उपदेशों का वरडन है जैन अधर्म के संबद में मिखित में से कौन सा कथन सही है which of the following statements regarding जैनिज्म is correct यह करमवाद में विश्वास करता है यह करमवाद में विश्वास नहीं करता है यह करमवाद के संबद में मौन है यह करमवाद की भसना करता है तो देखिए जैनिजम जो है कर्म के सिधांद पर आधारित है यह कर्म वाद पर अटूट विष्वास रखता है उसका मानना है संसार के सभी प्राणी अपने-पने जो संचित कर्म है जो कर्म किये करते हैं उसी के अंसार फल भी उसको मिलता है अर्थात कर्म ही और कर्मों का प्रफल ही जन्म और मृत्यू का कारण है। जैंधर में सनलेकना और निशिद्धी प्रफा ये सब प्रचलित थी। अपने सुना भी था बीच में काफी प्रचलित भी थी। मौरे सामराज के सस्थापक चंदकुत मौरे ने भी समणे बेल गोला में जाकर सनलेखना विदिचे अपने प्राण त्याग दिये थे ठीक है तो इसका ए उत्तर होगा यह कर्मवाद में विश्वास करता है अशोक के रुम्मिन देवलेक में किस करके वसूले जाने का उलेक म तो अशोक का आर्थिक अविलेक भी कहा जाता है इसलिए क्या कहा जाता है आर्थिक अविलेक यह रुम्मन देवी दोस्तों नेपाल की तराई मिस्तित है अशोक अपने शासनकाल के बीसवे वर्ष रुम्मन देवी अर्थाद यहां पर आये थे और यहां धार्मिक कर बली बुद्ध के जन मकाव लेखी प्रमाण किसमें मिलता है तो रुम्मिन देई अविलेख में अशोक यहाँ पर बीसमें वर्ष में आये थे उसमें और वहाँ पर जो धार्मिकर लगा जाता था बली उसको घटा करके एक बटे आठ कर दिया था तो अशोक अपने शासंकाल के 20 वर्ष रुम्मिन देई और फिर लुम्मिन भी पूछता है लुम्मिन अक्षर पूछेगा जहाँ पर रुम्मिन देई में ही लुम्मिन इस्थित है दोस्तों ठीक है नूबिनि में ही क्या हुआ था? महात्मा बुद्ध का जन्मस्थान है लुंबुनी ठीके न तो बीसमे वार शाकर यहाँ पे बलीकर को घटा दिया था एक बटे आठ कर दिया था सी इसका उत्तर है सुमेलित करें यहाँ सही सुमेलित करना है किसका उपनाम था या किस नाम से जाना जाता था तो चंद्रगुप्त को दोस्तों संड्रो कोट्टस के नाम से संड्रो कोट्टस नाम उलेख है कई जगवों पर संड्रो कोट्टस चंद्रगुप्त के लिए बिंदुसार के लिए अमित्रगात बी का तीन होगा अशोक के लिए देवा नाम प्रिदर्शी या प्रिदर्शी का इस्तमाल हुआ है प्रिदर्शी वन चाड़क को विश्णोगुप्त कहा चाता था तो सी इसका उत्तर होगा दो तीन एक चार आप लोग लगातार हमारे सारे वीडियो देखिए क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है आप स्वयम जब हमारे ये दस वीडियो जो इसके पहले आया है वो देख लिजे और पेपर कोई सॉल्व करी आपको स्वयम समझ में आएगा कि प्रश्ण कहीं और से नहीं आते हैं यहीं से आते हैं बाकी जो डाउप्ट हो आप उपर जो दिया गया है आप देख रहे होंगे हैस्टेग में मेरा वाटसप नंबर है उसमें पूछ सकते हैं कई लोग उने पूछा भी अपने डाउप्ट को भी तो आप लोग भी पूछते रही है ऐसे निम्रकिस सात्वाहन नरेशों में किस से तिसमुद तोय पीतवाहन कहा गया which of the following सात्वाहन's kings is called तिसमुद तोय पीतवाहन तो दोस्तों इसका उत्तर होगा डी गौतमी पुत्र शात्करणी को तिसमुद तोय पीतवाहन भी कहा गया है इसका जो अर्थ होता है तिसमुद तोय पीतवाहन अर्थाच जिसके घोड़े ये घोड़े संबंदित है कि इसका घोड़ा तीन समुद्रों का पानी पीतवाहन जिसके घोड़े तीन समुद्र के पानी पीते है, वो किसके लिए बहुत के लिए गौतमी पुत्र शातकर्णी सातवान वंश का एक शाशक था, बहुत ही यह प्रतापी राजा था इस वंश का, ती समुद तोई पीतवाहन की उपाद इसने धारण की थी, उसका प्रभाव पूरु में बंगाल की खाड़ी स लेकर पश्ची में अरब सागर तथा दक्षिन में अधि बात की जाए तो हिंद मा सागर तक फैला हुआ था तो इस प्रकार से इसलिए कहा जाता है कि उसके घोडे तीनों समुद्रों का पानी पीते हैं बंगाल की खाड़ी अरब सागर दक्षिन में हिंद मा सागर इसके बा किसे एकमात ब्रामभड या अद्विती ब्रामभड कहा गया है तो गौत्मिपुत्र शातकर्णी को गौत्मिपुत्र शातकर्णी को दोस्तों वन वयोस्था का सरक्षक भी कहा जाता है उसने वन वयोस्था को सरक्षित करने का प्रयास किया इसने अपने सिक्कों पर राज राज सिर भी अंकित करवाया था तो पूचुचा आता है किस ने अपने सिख्कों पर राज सिर अंकित करवाया तो गोत में पुत्र similar करवाया तो गोतम पुत्र शात करणी ने आगला है कौन सा युग विक्रमो वर्षियम दोस्तों ये कालिदास का विक्यात नाटक है इसी में राजा पुरुर्वा और उर्वशी के प्रेम और विवा की कथा का उलेक मिलता है डारेड प्रश्नपूर लेता है कि राजा पुरुर्वा और उर्वशी के प्रेम विवा का वर्डन या कथा किसमें मिलता है तो उर्वशी विक्रम उर्वशियम इसको अगर संदिविछेत करें इसका तो विक्रम उर्वशियम तो यहाँ पर उर्वशी नाम आउलेडी छिपा हुआ है विक्रमों वर्शियम में तो यही गलत होगा पंचतंत विश्व सर्मा ने लिखा है काम सुत्र वासयान की रचना है तो बिल्कुल सही है इसके लावा कालिदास की रचना है याद रखेगा बहुत महत्पूर्ण है इतना याद रखेगा शकालिदास पूछे जाते हैं जब मिलान करने को आता है तो वो अगर आपको तयार रहेगा तो जो गलत रहेगा उसको आप आसानी से ढूण लेंगे गुप्त काल में प्रशासनिक इकाईयों का सही क्रम है तो यह बड़े से छोटे में है देखे बड़े से छोटे में अर्थात यह और वही क्रम में दिया हुआ है आपको बताना है कि सबसे बड़ी इकाई प्रशासनिकाई कौन सी होती थी और सबसे छोटी प्रशासनिकाई कौन सी होती थी तो इसका दोस्तों ए आफ्षन याद रख लिजेगा जो सबसे छोटी काई थी ग्राम थी इसमें से और भुक्ती जो है सबसे बड़ी थी तो गुप्त काल में ग्राम सबसे छोटी काई थी इसका प्रमुक अधिकारी ग्राम पती कहलाता था या ग्रामिक कहलाता था ग्राम के बाद जो ग्राम से बड़ा था पेट जिसमें ग्राम का समूह आता था उसके बाद तहसील जिसे वीथी कहते थे वीथी आता था ठीक है न वीथी तहसील होता था ग्राम समूह का समूह होता था उसके बाद विशय आता था था जो यहाँ पर दिया है जिला ठीक वह ओता था विशय और फिर देश आता था या देश को ही भुक्ती कहते थे या अवनी कहते थे ठीक है न या सामराज कहते थे तो जो सही क्रम होगा ग्राम ग्राम के बाद पेट फिर वी थी विशय फिर देश या भुक्ती या अवनी या सामराज ठीक है तो इसका ए आफशन सही होगा अगला है अलावदीन खिल जी दोरा प्रचलित बाजार नियंतर्ण व्योस्था की देखरें किस विवाग के नियंतर्ण में थी तो विश डिपार्टमेंट Overseas the Market Control System prevailing by अलावदीन खिल जी यहाँ पे दोस्तों हमने दिवाने रियासत की एक बार और चर्चा की है बहुत भली भाद चर्चा की है एक वीडियो में ठीक है अगर आप तेन पूरा दसों हमारे वीडियो देखे होंगे तो आपने उसको याद रखा होगा तो दिवाने रियासत ठीक है ना दिवाने रियासत के नियंतर्ण में थी अलाओ दि जो होता था सुल्तान द्वारा बनाई गई जो मूली सूची थी उसी के आधार पर सभी सामानों के विक्रे का प्रबंद करना था बाजार नियंतर्ण व्योस्था के अंतरगत सभी वस्तूओं के अलग-अलग अधिक्षक बनाए थे उसने जो शाहने मंडी कहलाते थे क्या कहलाते थे शाहने मंडी या शाहना ए मंडी कहलाते थे अगर हम दिवाने अरज की बात करें जो डी आफशन है दोस्तों तो याद रखेगा इसकी अस्थापना बलबन द्वारा की गई थी इस विभाग का प्रमुख जो था आरिजे मुमालिक होता था और यह भी सेना से संबंदित भाग था दिवाने अर्ज जो है यह सेना से संबंदित था वहें दिवाने रसालत जो ए आफशाने इसकी बात करें तो दिवाने रसालत एक विदेश विभाग से संबंदित या संस्था थी दिवाने रसालत इसका जो अध्यक्सता वो सद्र होता था और यह जो आपकी दिवाने रसालत है दोस्तों यह बहुत महत्पूर्ण संस्था थी इसके लिए किसी अधिकारी या किसी अमीर की नियुक्ति अलावदिन खिलजी ने नहीं की थी इसका कार्यभार स्वयम अपने हाथ में रखा था अलावदिन खिलजी ने बहुत प्रसिद था डिपार्टमेंट है दिवाने रसालत इसी के साथ ही इसके अंडर में एक और उसने विभाग की अस्थापना की जिसे दिवाने मुस्तक राज कहा गया दिवाने मुस्तक राज ये कर से संबन दित था ये दिवाने रसालत के अंडर में कारे करता था दिवाने मुस्तक राज ठीके इसके लमप प्रश्णावर भी पूछते हैं जैसे दिवाने खैराद पूछ लिया तो दिवाने खैराद, खैराद से आप यह समझेगा जहां भी खैराद सब्दा है जो निर्धन और असहाय लोग थे, ठीके बहुत गरीब लोग थे उनके लिए दिवाने खेरात की अस्थापना की गई थी किसने की थी फिरोज शाह तुगलक ने तुगलक वंसी शासक फिरोज शाह तुगलक ने की थी जिसका प्रमुक कारे निर्दन और असहाई लोगों के जो पुत्रियों के विवाहादी के लिए या किसी अन्यकारियों के लिए वित्ती साहता उपलब्द कराय जाता था तो इसका उत्तर जो पूछ रहा है बाजा नियंतर व्योस्था की देखरे के लिए तो दिवाने रियासत भी इसका उत्तर होगा बाकी जो इभाग आएंगे दिरे-दिरे किसी ने किसी टेस्ट में समविलित करते होगे समाप्त हो जाएगा और ग्रूप में एक साथ सब हम दे देंगे आप लोग थोड़ा इंतियार करीए मुझे पता है कुछ चीज़ें लेट हो जाती है ग्रूप में देने हम लेकिन मैं धिरे-दिरे सब प्रोवाइड करता रहोंगा मुझे बिन तुगलक दवारा दिवाने अमीर कोही नामक कृशी विभाग स्थापित करने का उद्देश था मुझे देखे सबसे पहले तो दिवाने अमीर कोही या दिवाने कोही भी कहा जाता था इसकी अस्थापना किस ने की थी मुहमद बिन तुगलक ने किस से संबंदित था तो कृषी से संबंदित था कृषी भी भाग था तो यहां पर यह भी फैक्ट आपको याद अखना है तो किस इसका उदेश क्या था भूराजस वसूली को नियमित करना और क्रिशी की उन्नती ये दोनों ही इसका उदेश थे तो दिवाने कोही या दिवाने अमीर कोही की स्थापना मुहमद बिन तुगलक द्वरा की गई थी क्रिशी विकास और मालगुजारी व्योस्ता की जांच है तो इसकी स्थापना की गई थी ये अभी भाग क्रिशी से अक्रिकल्चर से संबंदित था जिसका अध्यक्ष अमीर कोही कहलाता था दिवाने अमीर कोही का जो अध्यश कहलाता था अकाल से निपटने के लिए मुहमद बिन तुगलक ने एक अकाल सहिता का निर्मार करवाया था याद रखेगा पूछा गया है कि अकाल सहिता का निर्मार किसने करवाया था मुहम्मद बिन तुगलक ने जिसके अंतरगत उसने कुवें खोदने बीज तथा हल खरीदने के लिए कृशकों को कृशी रिण भी प्रदान किया था तो कृशकों को कृशी रिण किसने प्रदान किया था या जिसको सोंधर कहा गया क्या कहा गया? सोंधर यह एक क्रिशी रिण था सोंधर जो मुहम्मद बिन तुबलक ने किसानों को प्रोवाइट करवाया अकाल के समय ठीक है या मुश्किल के समय डीस का उत्तर होगा बहुत बहुत धन्यवाद दोस्ता